और आज मैं आपके साथ natis शेयर करने वाले हो Ganesh TraAllah ने जला इसले विडियो में आपके साथ इस विडियो में महत बनाने के लिए सबसे पार मैंने लिया मो Va fraud . कुछ इस तरीके से ये इसल आपको market में मिल जाईगा और जैसा मैं आपके साथ share कर रहे हुँ, इस वीडियो में कि आज मैं आज आपके साथ 1, 2, 3, नहीं पूरे 4 तरीके के można linking आपके साथ share करूनगी तो सबसे पहले कडाइं में अधा टी स्पून घी गी अच्छे से गरम हो जाने के बाद अब मैं इसमें एड कर रही हूं खोया तो यहां पर मैंने फ्रेश खोया घर पर ही बनाया था और उसे एड कर दिया है आप जाहे तो रेडिमेट खोया भी घर पर लाकर के बना सकते इस मोदक को पर कोशिश करें कि आप फ्रेश खोय को इसली घर पर पर प्रिपेर करें और फिर मोदक बनाए इससे फ्लीवर इससे बहुत ही पढ़िया आता है तो यहां पर मैंने एक मिनट के लिए खोय को गी के साथ अच्छे से पका लिया है और आप देख सकते इसका कलर बहुत ही बढ़िया आ गया है त तो आप अपने टेस्के कोडिंग एड़ कर दें और यहां पर मैंने खोया में जब चीनी एड़ कया है तो गैस का फ्लेम मैंने लो सी मीडियम रखा है ताकि खोया बिल्कुल भी जले नहीं और जो चीनी है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो जाए तो चीनी के पिगलने तक का करेंगे लगातार चलाते हुए जब चीनी अच्छे से पक जाएगी तब मैं आपको दिखाऊंगी कि इसके कासिस्टेंसी किस तरीके से होनी चाहिए तो जब चीनी पिगलना शुरू होती है तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं यह पूरी खोय को एब्सॉर्फ कर ल तो इसे एक से दो मिनट के लिए पका लेते हैं लगातार चलाते वे तो आप देख सकते हैं कि यह खटा होना शुरू हो गया है तो इस तरीके से आप लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट और पकाले जब आप देखेंगे की कढ़ाई को खोया ने अच्छे से चोड़ना चुरू कर दिया है कुछ इस तरीकी से तब तक आपको इसको पका लेना है यहां पर आप देख सकते कड़ाई को चैसे इसने छोड़ दिया है तो गैस का फ्लेम ओफ करके सारा खोया को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और हलका सा थंड़ा होने तक का वेट कर लेंगे तेहा पर मैंने घी अच्छे से लगा लिया है अंदर के तरफ कुछ इस तरीके से मोल कई तरीके के मिलते हैं तो फर्स फ्लेवर देख लेते हैं मोदग बनाने के लिए ट्राइफ रूट फ्लेवर तहां पर मैंने जो खोया लिया था प्लेट में उसमें एड़ कर दिया है प्लेवर आजाए तो पहला मैं आपके साथ मोदग शेयर कर रहे हूं ड्राइफ रूट वाला इह बहुत ही एजी है बनाना बहुत ही टेस्टी बनता है यह मोदग बनाना भी काफी एजी है तो यहां पर जो खोया है वह हलका सा गरम है तो इसे फटाफट इसे शेप कर लेत हैं तो बस इस तरीके से जसा हम आपके साथ वीडियो में शेयर कर रहे हूं स्मूल में से फिल कर लें पस कुछी सेकेंड में आपको जो मौदग है वह इसली बन करके रेडी हो जाएगा आपको यहां पर दिखा रही हूं ओपन करके इतना प्यारा सा यह मोदग बन करके हमा कर लेते हैं तूटी-फूटी आप कम या जादा एड़ करें जैसा आपको पसंद हो तीसी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है आप देख सकते हैं किता कलरफुल यह दिख रहा है वापस इसे मोल्ड में फिल करेंगे और अच्छे से शेप कर लेंगे खोई को यहां पर पूरी रेडी है जटपट से टूटी-फूटी मोदग भी आप इसली बना सकते हैं अपने गनपत्ती बपा के लिए तो मैं आपको खोल करके दिखा रही हो कि यह टूटी-फूटी मोदग किता पढ़िया बन करके रेडी हुआ है यह इसली दी मूल्ड हो जाता है कोई भी दिकत न वापस ले लिया है खोया और इसमें मैं एड्ड करने चोकलेट नहीं तो यहां पर आपको इसा भी चॉकलेट एड़ कर लिंए तो यहां पर मूझे यहां पी चॉकलेट चिप्स का मेर्ट चाहिए था ताकि वो एक अच्छा सा कलर आ जाए मोदक में खोए के साथ तो इस तरीके से मैंने हलका सा गरम होने पे इसे एड़ कर दिया है ताकि जो चॉकलेट वो थोड़ा सा मेल्ट हो जाए वापस इसे हम मोल में फिल कर लेंगे और अच्छे से शेप कर लेंगे तो आप देख सकते हैं ये फटा-फट ये चॉकलेट मोदक भी हमारा बन करके रेडी है मैं आपको डी मूल भी करके दिखाती हूँ तो ये हमारा चॉकलेट मोदक भी रेडी हो गया है कुछ इस तरीके से तो बस इस तरीके साब चॉकलेट मोदक सारे बना ले चलते हैं नेक्स फ्लिवर की तरफ तो नेक्स मैं आपके साथ शेयर करेंगे केसर मोदग केसर मोदग बनाने के वापस से ले लिया है मैंने खोया और इसमें एड़ करेंगे केसर वाला दूद अगर आपको मेरा वीडियो अभी तक पसंद आ रहा हो तो प्लीज मेरा वीडियो को लाइक, शेयर, कॉमेंट करें ना भूले और प्लीज अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें ताकि वो इस गनपती पे अपने गनपती बपा के लिए ये मोदक प्रिपेर कर पाएं तो वापस ये से शेप कर लेते हैं मोल में डाल करके और टी मोल कर लेते हैं तो जट पर से हमारा केसर मोदग भी बन करके ready है और आप देख सकते कितना बढ़ियासा ये color और shape आ गया है तो बस यही easy steps के साथ अगर आप भी मोदग घर पर ही बनाएंगे पचार से बिना खरीदे तो आपका भी फ्लेवरफुल मोदग घर पर ही बन जाएगा तो उपर से थोड़ा सा मैंने केसर इस पर एड़ कर दिया है तो हमारा सारा मोदग बन करके ready है ड्राइफ फूट मोदग चॉकलेट मोदग केसर मोदग और साथ ही हमारा last टूटी फूटी मोदग तो इस तरीके से मैंने सारी मोदग को प्रिपेर कर लिया है easy तरीके से और अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आयो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले मैंने सारे स्टेप्स आपके साथ शेयर कर रहा है इसी वीडियो में ताकि आप भी एक नहीं दो नहीं चार तरीके के मोदग इसली घर में प्रिपेर कर पाएं तो यह मावा मोदग आपको ये रेसिपी कैसे लगी है प्लीज मुझे कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बदाए जट पर से ये रेसिपी बंजा आती है 30 मिनट्स के अंदर मैं आपको मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई वे और अपना ध्यान रिखे